नमस्कार दोस्तों मैं राजू एक बार फिर आपके सामने एक नए वीडियो के साथ तो चाहता हूं आप आपसे की कुछ देरी हो गया मेरे वीडियो आने के लिए तो मैं आपको आज डिगलीपूर का दिरिश्य पूरा दिखाने वाला हूं त्वाया टिए दोस्तों चलिए है वीडियो में यह है वेजिटेबल मार्केट हमारे जोह दिगलीपूर के वेजिटेबल मार्केट जो अभी इसका जो है पुराना बिल्डिंग तोड़ करके उसे बनाया जा रहा है तो यह नहीं टेम्प्रेली यह मार्केट चल रहा है दोस्तों सौरी वीडियो तोड़ा डिले हो गया मेरा और यह चोटे मटे दुकान लगे हुए यहां पर और मैं आपको आज डिगलीपूर का पुरा धुस्स田 दिखाने वाला हुं इससे डिगलीपूर का मैंने वीडियो पहले भी було किया था भी अधुशा कि दुकान अगेरा मैं आज आपको दिखाना दिखाने वाला हूं ठीक कर से बने रहे यह यह ए governors को इस नहीं से अबसे डिर बेजा सुरुत अगर पोर्बर से आती है तू अबसे बेजा सुरुत अबसे आती है है अबसे इसे डिकलीपूर जो है पोर्ट बेर के बाद सेकेंड बड़ा सीटी है बेटा टाउन है आप कहा सकते हैं एक तरह से टाउन जैसा है डिकलीपूर बहुत जादा पॉपलेशन वाला इलाका है और यह पोर्ट बर के बाद सेकेंड नंबर पर है यहां पर जो हो गाड़ी खड़ा होता है जो रादा नगर जाने याप फिर आपको हाथी लेवल जाने के लिए गाड़ी यहां मिल जाता है और यह पर ओटो स्टेंड और यह जो रोड लेफ्ट में जाता है यहां से भी आप सीता नगर निकल सकते हैं अब कर दो कर दो कर दो कर दो कि यहां पर सारे स्पेर पार्ट्स मिलते हैं गाड़ी का है और यह यहां कैनरा बैंक पहले जो है सिंडिकेट बैंक हुआ करता था अब मर्ज होके साइद कैनरा बैंक हो गया कि यहां से हम वापस चलने हैं बजार कि पहले मेरे वीडियो में जो है आपको रोड ज्यादा दिखाई दिया था तो इस वार मैं जो आपके लिए डिकलीपूर बजार का वीडियो मतलब बजार पूरा क्लियरली दिखाना चाहता हूं यह नया बिल्डिंग जो हैं का दुकान और यह यह रादा लागर के सारे गाड़ियां यहां खड़े रहती है दिखें यहां पर एक मेडिकल स्टोर है जैगरू परिकल स्टोर और यह यहां सारे चोटे-चोटे दुकाने जोल्री शॉप वगरा कांक्रेट ब्रीज रासन दुकान कपड़ा कपड़ों के दुकान सूरे ते शिटिस्टाल है यह जो लạट में जो बील्डि करई your बील्डिक है ट्रांसपोट डिपारट्मेंट का अपको अगर टिकेट लेना हो है यह पर किसी भी तरह कर ट्रांसपोर्ट के बारब जानकरे में यह बड़ा सा दुकान है और यह यहां पे संसाज जन्रस्टो आर्केट रडर्स और यह एक आपोसिट में मैं दिखांगा आपको वापस पे में एक तरफ को दिखा देता हूं अभी बहुत सारे बन रहे आने वाले दिनों में सब बन के तयार हो जाएंगे और काफी कुपसुरत लगेगा हमारा डिल्यपूर यह बिल्डिंग में अंडर कर्स्ट्रक्शन है और यह यहां है स्टुडेंट गुड्स जो बच्चों के लिए सभी कुछ बात मिलता है इस स्कूल से रिल्टर्ड जो भी चीज है यहां इक दुर्रुआ लाड़्ज हैicana बिल्डिंग में अंडर कंस्ट्रक्शन बरनग और सामने जो टावर दिक रहा है और जो हैं डीके टावर कि यहां लॉट्जिंग अगरा है यह देखिए टावर जो है अब देख पार है डी के टावर अब यहां पर स्ट्यस बस खड़िये है साथ में आनल बस भी यहां पर होल्ड करता है राइट को अब मोहन फूर्ड और यह सामने जो बिल्डिंग दिखा है यह सुबास ग्राम स्कूल है यह सुबास ग्राम स्कूल अब हम वापस बजार की हो और यह यह हैक्सिस बैंक हीरा होटल एस और हीरा ग्रोसरी मार्ट होटल आपको आगे था मैं छोड़ गया वाँ पर और यह बसें यहां खड़ी है और यह जो रोड है मेडिकल आप सी एच सी डिग्रीपूर जा सकते हैं या फिर और कालीपूर समीट आरेन वजारा यहां से जाते हैं इस रोल से और यह स्टेडियम है लेट में जो बिल्डिंग दिख रहा है जो स्टेडियम डिग्रीपूर का इकलाउता स्टेडियम है और सामने जो बिल्डिंग अड्मिन्ट्रेशन बिल्डिंग पहले भी दिखा चुका हूं अग्यां अड्मिन्ट्रेशन बिल्डिंग और यह हैं डॉल्फिन चॉक इसे हम डॉल्फिन चॉक के नाम से जानते हैं सामने लेफ्ट में जो है कैरला समझ हम और जितने गाड़ियां घड़ी है कार्गो स्टेंड यापका डिगलीपूर को जो है कार्गो स्टेंड है चोटी बड़ी सारी कार्गो गाड़ी यहां कड़ी रहते हैं अ कि पोस्टाप है और उसके बागर में कमिनिटी कॉटा सा उसके पास में जुषय काली मंदिर है देख आली मंदिर ऑसके ठीक बगल स्टेट बैंक फिया सिगलीपूर ब्रांच कर देट बैंक फ इंडिया डिव ट्रींच और उसके पास Caro परटी बेस और सिसिए सई से जो बंद बंद है भी सीजिय और यह एक मंदिर कब है मंदिर त्रीक बगल जो है कोपर डिवेंक यह बंद है कोपर डिवेंक होड़ी शौप सिर्फिंग कंप्लेक्स संजी बिल्डिक्स है है उसके जो है दिख है पुलीस बूट छोटा सा दिख रहा है पुलीस बूट और सके बाद इस तम्जिस संगम है और यहां पे मार्ट js countries लो सगाया वा ताइम बिंग के लिए और ये कालीगाट जीप स्टर्ड है कालीगाट के कालीगाट जाना चाहते हैं तो यहां के यहां से आपको जीप मिलेगी तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा धन्यवाद